नमस्कार दोस्तों, आज हम कंपेयर करने वाले हैं दो processor को, जो कि Intel core i5 11 generation versus Ryzen 5 3500U processor। जो Intel core i5 11 generation processor है वो आपको 60 से 70,000 के अंदर के लैपटॉप में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि Dell Inspiron, Acer Swift 3 and HP Pavilion। जो Ryzen 5 3500U processor है वो आपको 50,000 के अंदर के लैपटॉप में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि hp 15s, asus vivobook 14 and honor magicbook 15। तो चलते हैं आज की इस वीडियो में इन दोनों processor को अच्छी तरीके से कंपेयर करते हैं और देखते हैं कौन कितना पावरफुल है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने से सबसे बगल में बेल आइकन है उसे जोर से दबा दीजिए। ओके, चलते हैं without wasting any time, let's start the video. Hi, this is Dibyajyoti, you watching my channel D techy. पहले स्टार्ट करते हैं रिलीज डेट से। Intel core i5 11 generation release हुआ था सेकेंड सितंबर 2020 को। अगर हम बात करें ryzen 5 3500U processor के बारे में, ये रिलीज हुआ था 6 जनवरी 2019 को। सो रिलीज डेट के मामले में Intel core i5 11 generation एक नया processor है। अब बात कर लेते हैं कोर्स एंड आर्किटेक्चर के बारे में। Intel core i5 11 generation 64 bit Tiger Lake UP3 architecture based एक क्वाड कोर सीपीयू देखने को मिल जाता है। Ryzen 5 3500U processor में आपको 64 bit Zen plus architecture based एक क्वाड कोर सीपीयू देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं थ्रेड्स के बारे में। दोनों ही processor में आपको 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं फैब्रिकेशन प्रोसेस के बारे में। Intel core i5 11 generation आपको 10 नैनोमीटर की मिल जाएगी। अगर हम बात करें ryzen 5 3500U processor के बारे में, ये आपको 12 नैनोमीटर की मिल जाएगी। तो ओवरऑल यहाँ पर फैब्रिकेशन प्रोसेस की बात करें तो Intel core i5 11 generation processor में आपको सेमीकंडक्टर का साइज बहुत ही छोटा मिल जाता है। इसके कारण जो, जो Intel core i5 11 generation processor है, एक बैटरी एफिशिएंट processor बन जाता है। सो फैब्रिकेशन प्रोसेस के मामले में Intel core i5 11 generation एक बेहतर processor निकल कर आता है। अब बात कर लेते हैं सीपीयू स्पीड के बारे में। Intel core i5 11 generation पे आपको बेस्ट क्लॉक स्पीड मिलता है 2.4 गीगाहर्ट्ज की एंड टर्बो क्लॉक स्पीड मिल जाता है 4.2 गीगाहर्ट्ज की। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor के बारे में, यहाँ पर आपको बेस्ट क्लॉक स्पीड मिलता है 2.1 गीगाहर्ट्ज की एंड टर्बो क्लॉक स्पीड मिल जाता है 3.7 गीगाहर्ट्ज की। तो ओवरऑल यहाँ पर सीपीयू स्पीड की बात करें तो best clock speed and turbo clock speed में आपको Intel core i5 11 generation पे आपको बेहतर मिल जाता है। सो सीपीयू स्पीड के मामले में Intel core i5 11 generation एक बेहतर processor निकल कर आता है। अब बात कर लेते हैं एल वन केस के बारे में। Intel core i5 11 generation पे आपको 320 केबी की मिलती है, ryzen 5 3500U processor में आपको 384 केबी की मिलती है। So L one case Ryzen 5 3500U processor में बिगर मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं एल टू केस के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको 5 एमबी की मिलती है and Ryzen 5 3500U processor में आपको 2 एमबी की मिलती है। यहाँ पर L two case Intel core i5 11 generation पे बिगर मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं एल थ्री केस के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको 8 एमबी की मिलती है and Ryzen 5 3500U processor में आपको 4 एमबी की मिल जाती है। So Intel core i5 11 generation पर आपको एल थ्री केस बिगर मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं जीपीयू के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको Iris Xe graphics G780U graphics देखने को मिल जाता है, जिसका मैक्सिमम जीपीयू फ्रीक्वेंसी मिलता है 1300 मेगाहर्ट्ज की। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor के बारे में, यहाँ पर आपको AMD Radeon Vega graphics देखने को मिल जाता है, जिसके मैक्सिमम जीपीयू फ्रीक्वेंसी मिलता है 1200 मेगाहर्ट्ज की। तो ओवरऑल यहाँ पर जीपीयू के मामले में बात करें तो Intel core i5 11 generation पे आपको बेहतर जीपीयू देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं रैम के बारे में। दोनों ही processor में आपको डुअल चैनल का रैम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। Intel core i5 11 generation पर आपको सिक्सटी फोर जीबी का रैम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, but Ryzen 5 3500U processor में आपको थर्टी टू जीबी का रैम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। Intel core i5 11 generation पर आपको मैक्सिमम रैम फ्रीक्वेंसी मिलता है 4267 मेगाहर्ट्ज की। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor के बारे में, यहाँ पर आपको मैक्सिमम रैम फ्रीक्वेंसी मिलता है 2400 मेगाहर्ट्ज की। यहाँ पर आपको मैक्सिमम मेमोरी बैंडविड्थ स्पीड मिलेगा 35.76 जीबी पर सेकंड की, but Intel core i5 11 generation पर आपको मैक्सिमम मेमोरी बैंडविड्थ स्पीड कितना मिलेगा यहाँ पर कहीं भी मेंशन नहीं किया गया है। तो ओवरऑल रैम के बारे में बात करें तो Intel core i5 11 generation पर आपको बेहतर रैम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो रैम के मामले में Intel core i5 11 generation बेहतर processor निकल कर आता है। अब बात कर लेते हैं टीडीपी के बारे में, जो हम बोलते हैं थर्मल डिजाइन पावर के बारे में। दोनों ही processor में आपको 15 वाट का मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं सीपीयू टेम्परेचर के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर मिल जाता है 100 डिग्री सेल्सियस की। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor में आपको मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर मिल जाता है 105 डिग्री सेल्सियस की। तो ओवरऑल यहाँ पर सीपीयू टेम्परेचर की बात करें तो Ryzen 5 3500U processor बहुत ही गर्मी झेल सकता है। सो सीपीयू टेम्परेचर के मामले में Ryzen 5 3500U processor एक बेहतर processor निकल कर आता है। अब बात कर लेते हैं पीसीआई एक्सप्रेस वर्जन के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको वर्जन 4.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, but Ryzen 5 3500U processor में आपको वर्जन 3.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। So Intel core i5 11 generation पर आपको लेटेस्ट जनरेशन का पीसीआई एक्सप्रेस वर्जन देखने को मिल जाएगी। सो अब बात कर लेते हैं ईसीसी मेमोरी सपोर्ट के बारे में। Intel core i5 11 generation पर आपको सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, but Ryzen 5 3500U processor में आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब जान लेते हैं बेंचमार्क स्कोर्स के बारे में। पहले स्टार्ट करते हैं सिनेबेंच आर ट्वेंटी से। Intel i5 11 generation को सिंगल कोर में मिला है 513 एंड मल्टी कोर में 2013। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor में, यहाँ पर आपको सिंगल कोर में मिला है 364 एंड मल्टी कोर में 1504। अब बात कर लेते हैं पासमार्क सीपीयू के बारे में। Intel i5 11 generation को सिंगल कोर में मिला है 2965 एंड मल्टी कोर में 10568। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor के बारे में, यहाँ पर आपको सिंगल कोर में मिला है 1799 एंड मल्टी कोर में 7934। अब बात कर लेते हैं गीकबेंच 5 के बारे में। Intel i5 11 generation को सिंगल कोर में मिला है 1379 एंड मल्टी कोर में 5162। अगर हम बात करें Ryzen 5 3500U processor के बारे में, यहाँ पर आपको सिंगल कोर में मिला है 738 एंड मल्टी कोर में 2668।
तो ये रहा complete comparison between Intel i5 11 generation versus Ryzen 5 3500U processor. तो ओवरऑल कंक्लूजन की बात करें तो Intel i5 11 generation एक बहुत ही पावरफुल processor निकल कर आता है, क्योंकि यहाँ पर आपको पावरफुल सीपीयू देखने को मिल जाता है, पावरफुल जीपीयू देखने को मिल जाता है, टर्बो क्लॉक स्पीड भी बेहतर मिल जाता है, इसके साथ L two L three cache भी बिगर मिल जाता है। इसके साथ यहाँ पर आपको सेमीकंडक्टर साइज बहुत ही छोटा मिल जाता है। तो ओवरऑल यहाँ पर विनर निकल कर आता है Intel i5 11 generation. तो आपको क्या लगता है इसके बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन पे मुझे बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हाँ कमेंट भी कीजिए। अगर आपको इसके बारे में कुछ डाउट आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन पे भी पूछ सकते हो या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको जरूर से रिप्लाई दे दूंगा। तो चलते हैं आज के वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। तो तब तक थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।